हेलो असलामलेकूम दिस इस सुहेळ धन्जूम है अगें आज हमने जिस इंडिकेटर के बारे में बात करनी है वो है मूवींग एवरिज के मूविंग एवरिजेस हमने डिसकस कर ली थी तो आज हम RSI mean while RSI mean relative strength index indicator पर बात करेंगे यह एक one of the important indicator है आपकी trading strategies को define करने के लिए trading strategies में आपकी entries and entries points define करने में क्योंकि यह हमें information देता है overbought and oversold condition कि इस टाइम stocks और या जो assets हैं वो overbought हो रहे हैं या oversold हो गए हैं तो यह हमें इस तरह की clear indication देगा जिससे हम realize करवाएंगे कि इस टाइम market हमारी overbought condition में है या market हमारी oversold condition में है तो i hope कि यह lecture आपको काफी पसंद आएगा तो चलते हैं बिना किसी time zap कि यह बगैर मैंने पहले 3 moving averages use की थी 8 32 and 55 तो मैंने basically 3 indicators apply किये थे तो यह क्यों कि यह है मेरा basic account यह मेरा pro account नहीं है basic account भी होता है कि आपको maximum 3 indicators use करने की इजाज़त दी जाती है from trading view बारहल आप चेक कर सकते हैं यहां पर आप भी जो हमने indicator discuss करना है वो है RSI relative strength index अगर मैं इसको click करूंगा तो वो मुझे यह कहेगा भाई कि आप 3 से ज़्यादा indicators use नहीं कर सकते right now your plan has three indicators और अगर आप यह ज्यादा यूज़ करना चाते हो तो आप इनकी process लेलो तो हमारे पास बड़ा सिंपल सा हल यह है कि हम इसमें से अपनी 55 moving averages के indicators को remove कर लेते हैं ठीक है तो ताकि हम RSI को बेहतर थी किसे समझ भी सकें तो मैं अभी indicator लगाने कुशिश करता हूं RSI keep remember the name is RSI relative strength index relative strength index is the momentum indicator momentum indicator हमें पता है कि momentum से क्या मुमेंटम औराद है कि किसी भी quantity of motion of a moving body is called momentum के जितनी quantity move हो रही है उस motion के दुरान body की वो हमें एक momentum की सुरत में पता चलेगा कि market का क्या momentum है ठीक है तो हम relative strength index के indicator को apply करते हैं तो यह कुछ इस तरह की सुरत हाल आपको नजर आ जाएगी यह indicator आपका लग जाएगा it is called relative strength index अब यह हमें information मैंने आपको बताया था कि यह क्या information देता है कि यह over bought और over sold condition जो होती हैं in the price of stocks or in the assets उसको हमें evaluation में यह help करता है और RSI is a displayed as an indicator in which we can have a value from 0 to 100 जिसमें मैं अगर इस indicator को double click करता हूँ तो आपको यह इसकी values नजर आएंगी from 0 to 100 के तरम्यान में हमने mostly इसको study करना होता है अगर तो 0 से below ही चला जाता है ना तो maybe वह study vanish हो जाए मतलब market से ही खतम हो जाए debt हो गया ना basically इसमें से कुछ standard values होंगी जो हम आज RSI की indicator में define करेंगे जिससे हमें पता चलेगा कि market is time oversold है market is time overbought है तो वह चीज़ आज हम इसमें अपने इस indicator में सीखेंगे तो मैं इस indicator की वैसे थोड़ी setting कर लेता हूँ जो मुझे color visible हो I like yellow ताके जो जो भी value है मैं उस value को देख सकूँ इसमें जी तो मैं basically discuss कर रहा था कि हम इसकी कुछ shape को देख लेते हैं जैसे मैंने इसको yellow कर दिया ताक it will become more and more visible to me to everyone और हम इसकी कुछ setting ऐसी और भी कर लेते हैं ताकि यह हमें इसको हम top पे भी लेके जा सकते हैं वैसे normally मैं इसको top पर ही set करता हूँ आपकी भी मर्जी है आप इसे कहां set करना चाते हैं अभी मैंने इसकी यह setting करनी है between 30 to 75 वो तो हो गई है यह 30 to 70 और इसके बाद इसकी यह setting करनी है basically यह कैसे होगी जैसे हम अपने वर्ड वगेरा में काम करते हैं professional documents डिजाइन करने में यह सेम से मैसे ही है खेर अभी इसको उठा कि हमने लेके जाना उपर just give me some time नहीं जा रहा है यह पेट इसको फिर ऐसे ले जाते हैं okay लें जी यह मैंने एक इसकी च्छोटी सी setting की है okay इधर हमें यह किसी हम तो visible है सही है ठीक है अभी यह इसकी grading हुई हुई है 30 से 70 कि जर्मियान में तो RSI indicator के बारे में कुछ takeaways हैं कुछ key points हैं जो मैं आप से discuss करना चाहता हूं कि first of all तो जैसे मैंने कहा कि जो relative strength index है यह popular momentum indicator है oscillator है कि हमें यह market के momentum के बारे में बताता है कि जो हमें bearish and polish behavior conduct realize करने में help करता है उसके बाद यह जो RSI indicator है and asset इसमें usually consider किया जाएगा overbought यह line काफी important है मैं इसको text की सुरत में भी लिख सकता हूं कि यह overbought asset को consider किया जाएगा कि बहुत ज़्यदा buy किया गया है when RSI is above 70% and यह इसको consider किया जाएगा oversold when RSI will be below at 30% तो मैं इस यह key points है जो आपने याद रखने है कि below 30% और हम इसको case studies के जरीए भी verify करेंगे below 30% means कि जो भी आप stock study कर रहे हो या जो भी आप कोई crypto currency का project study कर रहे हो कोई forex का आप pair study कर रहे हो अगर RSI आपकी उस chart में below 30% है तो it's mean कि वो stock वो crypto project या वो forex का pair oversold आप consider करेंगे और अगर तो बहुत ज़्यादा ही below चला गया है below 20 चला गया है 20% तो it's mean कि वो काफिली ज्यादा oversold किया जा सकते oversold हो गया oversold mean कि लोगों ने बहुत ज्यादा sell कर दिया और उसकी price जो है काफिक गिर गई है जो price है price है price है price जो है उसकी गिर गी है price becomes more down तो आपको पता है कि price जब नीचे आ जाएगी तो now it's a have to time for buy now condition यह है कि आपको इस point पर buy करना चाहिए तो जब हम अपने different interprets of time में discussion करेंगे करेंगे उसमें मैं आपको बताऊंगा कि जब RSI आपकी below fifteen percent चलेगी है तो यह बहुत अच्छी condition है बहुत अच्छा time बहुत अच्छा time है कि आप buy करें ताकि आप we should buy ठीक है we should buy लेकिन of course हम इसके साथ और भी indicators को लाजमी consider करेंगे जिसमें हम हम अपने MACD के indicator को देखेंगे अपने 55 moving averages को देखेंगे of course मैंने candlelic study के lectures में details से तीनों lectures में जो part one part two part three different types of candle study की थी हम उनको भी देखेंगे फिर हम अपनी buying interest को set कर लेंगे तो अगर below twenty percent या below fifteen percent आपको किसी stocks की value RSI indicator दे रहा है तो it's time for buy keep remember technical analysis works from 60 to 70 percent अगर आप इसको दूसरे tools and indicators के साथ apply कर रहे हो it's not every time hundred percently work but मैंने बताया कि इसमें जो आपको ratio मिल रही है वो seven ratio three seventy percent chances है कि आपने गर below fifteen percent कोई बहुत ज्यादा oversold stocks को या forex pairs को या cryptocurrency project को buy किया है तो market के cycle में मों काफी नीचे project गिरा होगा है तो market have to repeat his cycle और आपको वो again अप जाता नजर आएगा उसकी RSI above fifty आएगी आपको नजर वो ऐसे ही आएगी कि price अप जाएगा क्योंकि लोगों ने काफी ज्यादा oversold कर दिया हमें crude oil की RSI को दो दो percent पर भी देखने को मिला even zero percent पर भी देखने को मिला जब crude oil ही zero हो गया था even negatively trade हो रहा था and you imagine के लोगों ने इतनी panic selling की के crude oil को आप दो डॉलर बर पेरल पर देख रहे थे और RSI at that time आपको below five percent नजर आ रहे सी तो that was the perfect buying of crude oil के जिनोंने वहां पे crude oil पे buy किया था don't worry I know कि आप अभी यह चीज़ भी सोच रहे होंगे कि हमें यह crude oil पे कैसे accounts हम कैसे देख सकते हैं या हम अपनी investment कैसे कर सकते हैं तो module 3 में हम कुछ इस तरह की चीज़े discuss करेंगे किया आप 4x पे अपना with the help of trusted brokers आप accounts कैसे अक्टिव कर सकते हैं आप options trading पे आप अपना account कैसे अक्टिव कर सकते हैं of course यह जो trading business है यह बड़े दिल बड़े जिगर वानों के लिए business है तो risk always there but you have to play with the risk management with the proper risk to reward ratio otherwise यह जितना पैसा देता है उतनी जल्दी पैसा ले भी जाता है यह मैं experience से बात कर रहा हूं so okay we are now on module one it's just a basic trading material where we will study some basic indicators with some basic tools और हम अपनी chart painting and designing को सीखेंगे और फिर हम इन basic information को हम किसी cryptocurrency के project में apply कर सकते हैं या वहां पर एक basic exchange पर account account बनाने के बाद आप एक buying selling के सिरसले को सुरू करें and with the passage of time your trading skills will be more and more improved and अगर आप polish करते रहेंगे continuously learning पर focus करते रहेंगे तो मैं उमीद करता हूं कि आप basic से medium medium से advanced में level लाजमी जाएंगे और in the same manner यह कैसी skill है कि यह आपको timely independent locationally independent और of course जो लोग बहुत जड़ा वो greedy नहीं है उन्हें पता है कि trading is business for patience holders अगर आप Warren Buffett को study करें उसकी past history को तो उसके Coca-Cola की one time investment और उसको काफी years के बाद उसको उसको उसने कहां पर लेके गई तो trading business is for patience patience holders तो यह चीज़ें हम discuss करेंगे निशाला साथ साथ तो basically मैं आपको extended values बता रहा हूं RSI की जो हमने define करनी है कि below 30% हमने consider कि जो हमारे stocks हैं वो या asserts हैं वो oversold हो गया है ठीक है मैं यहां पर लिखता हूं कि rather stocks और एसर्स आर ओवर सॉल्ड ठीक है वो oversold है और below 20% है कि जो stock की price है oversold है and price become price will fall price will more fall ठीक है okay and we should buy और अगर तो आपको between 15% and 10% के करीब आरा सही मिलरी है तो इसमेन आप उस stocks में इंवेस्ट कर सकते हैं इस टॉक्स हां स्टॉक्स जी ओवर सोल ओई ठीक है तो यहां पर इंट्रोल जी के ओके राइट राइट नो स्टॉक्स oversold जी अच्छा now in the same manner हमने जब देखना है के above above 70 above 70 तो हमारे जो 70% का मतलब यह होगा कि हमारे जो stocks हैं वो आपके भाई overbought हो गए हैं लोगों ने बहुत ज़्यादा buying कर लिया है जिसकी वज़ाद से momentum bullish momentum ने bullish momentum चल रहा है और stocks overbought हो रहे हैं और आपको पता है कि एक जो trading एक ऐसा business है जहां पर continuously price जो है वो अप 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 यह डाउन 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 नहीं जाती यह एक cycle है हम इसको Elliot wave के जरीए समझने की कोशिश करेंगे together with the fabonacci numbers यह दोनों टूल्स हैं हम apply करेंगे अपने maybe module 2 में जहां पर हम देखेंगे कि यह market में अगर downfall है तो upfall आना ही आना है appreciation है तो depreciation आनी आनी है अगर अगर depreciation है तो appreciation आनी आनी है ऐसा नहीं है कि price will continuously rise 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 और crop price will continuously fall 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 no price will move according to the market psychology according to the trading tools and indicators ठीक है है तो अभी हम कुछ standards value define कर रहे हैं अपने आरसा इंडिकेट कि अब आप 70% है तो हम consider करेंगे कि overbought हो चुके है stocks over stocks are overboughts okay stocks और इस सर्ट इकम और बोर्ट और इन दा सेम एनर आपने देखा कि यार आरसा ही जो है वह अबव आपकी 80 चलेगी है या अबव 80 है या 80 है अट लिस्ट तो stocks काफी overbought हो गए है आपने अगर dip से buy किया हुआ था बलाइक 30 आरसा ही से या 20 आरसा ही से तो आप भी sell कर सकते हैं क्योंकि डेफिनेटली प्राइस जो है वह आपकी प्राइंग प्राइस से ऊपर जा चुकी होगी सोरी तो इन दे सेम एनर आपने फिर एक्जिट मॉन्स भी ट्वाइन करने हैं लेकिन अगर आप होडल है होडर है और फॉर डियर लाइफ तो फिर बेशक आप सेल ना कीजिएगा आप आपके एक प्रॉपर परसंटेज होगी कि मैंने इसी पर सेल करना है मैंने जैसे बताया है कि आपने अगर आप होडर है और आपने कहा कि जी मैंने इसी प्राइस पर सेल करना है मेरा टार्गिट है कि मैंने वन एक्स या टू एक्स भी अपने इस ए तूर्वेटर्स निडिकेटर्स यह जो टूर्ट तू तो टूर्वेटर्स नबर देटर्स बहुत इंपोर्टन एं क्योंकि वो डेली बैसिस पे प्रॉफिट कैश कर रहे होते हैं अल्दो के उनको कुछ उनकी ट्रेडस के स्टॉप लॉसे सिट भी उते हैं जन्हें हम लॉस जिस कहते हैं तो यह उनके लिए हल्फुल हैं तो अबाव 80% स्टॉक्स बिकम मोर और ओर बोर्ट अच्छा अब हमने इसको हमारी इंट हमारे पास दो स्टेंडर्ड वैल्यूस हैं लाइक बिलो 30% बिलो 20% तो वी शुडब बाई अबाव 80% और अबव 90% सो वी चैल टो कैश प्रॉफिट एक आप इंस्ट प्रॉफिट वही होता है जो आप कैश करके अपनी अपनी पोकेट में डालने हैं अपने बैंक में लेंडेट्स इस दा प्रॉफिट तो इन देसे मैंडर आपने अपने प् क्लीम कैसे अप्रूव होता है कि मैंने जब कहा है कि आप बिलो एर 20% या बिलो 30% आए तो आप बाई करो एंडेंड वेट तो आपका जैसे प्राइस अप किसी अच्छे पॉइंट पर जाता है तो आप उसको सेल करके आप अपना प्रॉफिट कैश कर लो मैं यहां पर तर बाइंग से अपने एक नैलिसिज करके आपने इक इंवेस्मेंट करते हो तो जैसे जैसे प्राइस आप जाता है तो आप पिर बीज़िए बना रहे होते हो हां वाइस वरसा है अगर वह प्राइस आपकी हमें नहीं जाते आपने बाई-लांग किया हुँँ हुआ था और और प्राइस किरना स्टार्ट होगी, तो इन दे सेमेनर आप अपनी मन्नी को लोस भी कर रहे हैं। और यही केस स्नेरियों आपकी शॉर्ट सेल में भी है, कि आपने शॉर्ट सेल लगाया, मेन वैल आपने अनेलसिस से प्रिट्ट ये किया, कि प्राइस विल गो डाउन बट प्राइस अप जा रहा है, तो उस इसाब से आपको लोस भी होगा, वो लोस, प्रॉफिट लोस के कैलकुलेशन हम बकाइदा एक लाइव रेड में डिसक्स कर लेंगे, कि वो कैसे कैलकुलेशन होती हैं, तो यू डॉंट हैव तो वर्य अबाउट इड़ टुड़ेशन हम आरेसाई पे थे, जैसे कि इस टाइम आपने मुझे ये बताना है कि इस टाइम आपको कंडिशन क्या लग रही है, इस टाइम मेरी जो आरेसाई की वैल्यो वे अल्मोस्ट 77 है, और यह यहां सर आप जाते जाते, इस टाइम आपको आरेसाई की वैल्यो 77 अज़र आ रही है, तो इस में जो हमारे पास जो यह बिट कोईन का स्टॉक है, यह बताएं, यह ओवर बॉर्ट है यह सोल्ड है, आपको मैं 10 सेक्रेट से तनों आप सोचें, इस टाइम आरेसाई की वैल्यो 77 है अल्मोस्ट जी, अफकोर्स आप बिलकुल सही सोचा आपने के जो स्टॉक्स हैं वो इस टाइम बिट कोईन जो है, वो इस टाइम ओवर बॉर्ट हुआ हुआ है, काफी लोगों ने बाय कर दिया हुआ है, वो प्राइस अप गया हुआ है, जब मैंने केंडलिक स्टॉडी में यह चीज़ें आपको बताई थी, आपने मेभी अपना कॉंसेप्स क्लियर किया होगा, कि क्या human psychology behind the scene अप्लाई होगी, और काफी लोगों ने बाय किया होगा, डेफिनेटलि उन्होंने कुछ यहाँ बे मुझे important candles भी नज़र आ रही है, और यह हमने वहाँ भी discuss की थी, कि किस candle पे लोग buying कर रहे होते हैं, और किस candle पे लोग selling भी कर रहे होते हैं, तो इस तक मतलब यह है कि इस टाइम यह over bought की condition में है, डेफिनेटलि यह आपको कुछ देर में stable भी हाएगा, अभी हमेने one day का चार्ट खुला हुआ है, जैसे कि मैंने अपने lecture, previous lecture में discuss किया था, कि 14,000 में हमें एक अच्छी खासी resistance पेस की है, हमारे पास एक अच्छी खासी resistance है, जिसकी वज़े से हमें rejection देखने को मिली है, अगर मैं आपको यह दिखाऊ हूँ, यहां पर देखें, प्रिवियसली यह July 2019 में 14,000 को टच किया था, और now in November 2020, again we are at 14,000, तो यह एक resistance थी जो के नहीं टूट पाई, में भी तूट जाएं, अगर bulls will be more and more stronger in the market, तो यहां से एक rejection phase करनी पड़े, तो overbought है, तो यह normalize होगी with the passage of time, आपको price down देखने को मिलेगा, then market have to repeat its cycle, and again it will go up, ओके, तो RSI को मैंने जो अभी तक discuss किया है, कि RSI is relative strength index, basically यह एक popular momentum tool है, momentum मैंने आपको बताया है, कि कोई भी quantity of motion of moving body, कि एक moving body की quantity of motion है, वो momentum कहलाती है, और क्योंकि यहां पर prices every time move हो रही है, और हमारे पास जो bodies हैं, वो candles की सूरत में है, तो continuously candles formations आपके बन रही है, तो और दूसरा मैंने जो RSI के बारे में most important चीज़ बताई थी, कि यह आपको bullish and bearish momentum से बताता है, वो हमने कैसे recognize किये, मैंने जब RSI की standard values आप से discuss की, कि below 30 और below 20 और above 70 और above 80, हमें stocks की information मिलती है, कि stocks आया overbought हैं, stocks आया oversold हैं, और उनकी standard values क्या हैं, जहां पर हम stocks की overbought और stocks की oversold conditions को realize करते हैं, अब जैसा कि मैं एक case scenario discuss करूंगा, एक से दो और हम फिर RSI को summarize करने कोशिश करेंगे, यहां पर अगर हम अपनी RSI की value देखें, it is become 85, right? 25, यानि कि हमारी जो ये candle है, green candle जो हमें ये नज़र आ रही है, इस time इसकी price 11,822 पर थी, और यहां पर stock इतना overbought हो गया, इतना overbought हुआ, कि अब काफी लोगों ने buy कर लिया, and these will be the same people who want to cash, तो वो of course sell भी तो करेंगे ना, जिन्होंने buy-buy कर रहे हैं, हमें एक downfall देखने को मिलता है, इस candle की सूरत में, और मैंने कहा था कि जैसे ही आप देखें कि price आपकी above 80 RSI है, या 85% above RSI है, तो आप sell short कर सकते हैं, और can you imagine कि जिन लोगों ने अपनी investment से dead, यहां पर हम थे 11,886 डॉलर पे, उन्होंने sell short की bid लगाई होगी with some handsome amount of investment, और यहां पर हमें यह अच्छी खासी rejection देखने को मिली, क्योंकि यह indication थी कि beers will be more and more active now, because stocks are already overbought, so it's time for people to have sell their assets, तो यहां पर insert की हुई आपकी investment, 11,980 almost इस point पे भी, क्योंकि आपने देखा RSI is going above 80, so it's time for your entry to for sell short, तो यहां पर अगर हम देखें, कि यह जो change आप 11,980 से लेकर आप देख रहे हैं within one day, it's a very good change within one to two day, क्योंकि यह एक अगस्त से दो अगस्त के दरम्यान में आपको यह पूरा candle formation नज़र आएगा, तो यहां की आपकी inserted investment, 11,980 के करीब करीब, और अगर आपने अपनी proper risk to reward ratio के काम करें, कि जी मेरा 2% risk है with 5% reward, तो यह एक बहुत आपकी handsome trade बन सकती थी, यहां पर अगर आप sell short के जरीए इसको आपने active किया होगा, तो यह trade हम इस तरह की trades हंट करेंगे continuously, अपनी live trading में भी देखेंगे module जब हम second discuss करेंगे, in the same manner मैंने यह discussion की थी आप से overbought की सुरत में कि आपने sell करना है, हम oversold की condition भी देख सकते हैं, जैसे कि यहां पर हमें RSI की value 14 देखने को मिली है, so we will try कि यह आपको किस point पे RSI इतनी देखने को मिली है, exactly मैं यह candle find की है, यहां पर देखेंगे कि यह जो candle है आपको, यहां पर आपको bitcoin का price 4000 नजर आया, ठीक है, almost, अगर आप इस candle पे भी है, आपको almost bitcoin का price 4600 भी नजर आया है, जैसे यह below 20 चला गया, it means that it's time for perfect buy, so you should buy, and you should buy, तो आपने देखा कि यहां पर अगर आप buy करते हो, 4300 पे भी या 4500 पे भी, तो RSI ने अपना cycle तो repeat करना है, करना है, by stabilizing, by stabilizing with the passage of time, आप इसको above 40, 50 देखेंगे, और even overbought होते भी देखेंगे, क्या आपको नहीं लगता कि आपने यहां पर investment करनी चाहिए, and then you just hold your asset, आपने जो investment की हुई है, तो यहां पर देखें कि हमने हमारी यहां पर investment 4500 पे, now with the passage of time, within five day, ten day, or within fifteen day, or within months, you are seeing, कि आपको, आपको bitcoin जो है, वो 9000 डॉलर पे जाता हुआ नजर आ रहा है, आप इसी तरीके से कुछ और stocks को भी study करें, कुछ और projects को भी study करें, जहां पर RSS आपको below 15 मिली होगी, आप यहां पर alerts भी लगा सकते हैं, alerts लगाना बहुत एजी है, और आपका phone will ring like a bell, तो उन alerts की मज़ से भी आप अपने interest को define कर सकते हो, और यह one time आप interest लें, and then you have to cash with the passage of time, और with the later on, कि आपने का कि जी मैंने first say that 1000 डॉलर लगा है, and when it will become 5,000 or 6,000, क्योंकि यहां पर देखिए, अगर हम 4,000 डॉलर पे, sorry, 4,000 डॉलर पे आपकी investment है, 4,000 डॉलर पे आपकी 4,000 डॉलर की investment है, अगर bitcoin की price 4,000 डॉलर है, आप 4,000 डॉलर इंवेस्ट कर रहे हैं, and within one month, आपकी जो investment है, तो 8,000 डॉलर पर easily जाते हुए नजर आ रहे हैं, meanwhile के आप यह 4,000 डॉलर इंवेस्ट की है, and now it become 8,000 डॉलर, तो almost double कर लिया आपने investment, so, is it not nice, के आप with the help of charts, with the help of indicators, आप momentum देख रहे हैं, कि यार, एक मुझे clear indication मिला है, कि यहाँ पर मुझे investment करनी चाहिए थी, यह basically आपको months भी wait करना पड़ सकता है, आपको days भी wait करना पड़ सकता है, इस तरह की trades हंट करने में, ठीक है, जो हमने standard values डिसक्स की हैं, RSI की, तो alerts हमारी लग सकती है, कि जी price इस तरह below आ जाजाए, तो हम अपनी trades को active कर सकते हैं, तो I hope कि मैं, जो RSI की basic information आप से share करना चाहरा था, वो मैंने share की है, कि RSI basically क्या है relative strength index, और हमारी condition overbought कब होती हैं, हम oversold कब होते हैं, और जो RSI basically provides technical traders, signals about the bullish and the bearish prices momentum, और वो भी हमने discuss किया, because it is often plotted beneath the crop of a nice price, तो वो मतलब जो हमारे graph बनते हैं, उसी सही हम ये graph है, और इसी सही हम bearish and bullish momentum, हम अपना define कर रहे हैं, with the help of RSI. I hope कि आपको RSI का ये lecture अच्छा लगा होगा, पसंद रहा होगा, आप की before and after, इस indicator के बाद, learning increase होई होगी, तो इन्शाला मिलते हैं, हमारा एक last, हमारा एक और indicator है, MACD, हमने MACD को discuss करना है, और MACD के बाद, हम risk management को discuss करेंगे, और फिर हम, अपना, basic account खोलेंगे, कोई भी crypto project की exchange पर, और हम, एक अपनी basic trade लेंगे, कि हम buy and sell कैसे कर सकते हैं, with the help of technical analysis and fundamental analysis, तो जो MACD है, basically MACD is the moving average convergence divergence, उसके बाद, हम risk management study करेंगे, तो आपका basic TA का, जो module है, वो complete होगा, इन्शालला ताला, फिर हम crypto के किसी projects में, buying, selling करेंगे, तो मिलते हैं, हमारे next lecture, जिसकों में, हम एक last indicator, MACD को discuss करेंगे, so, see you soon, stay blessed.